हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमंत और आप देख रहे हैं thetecheducation. दोस्तों, मेरा एक सब्सक्राइबर मुझे कमेंट किया है कि मेरा फेसबुक ग्रुप का जो admin tools option है वो नहीं मिल रहा है, मैं फेसबुक ग्रुप का एडमिन हूं। अगर आपका भी ऐसा सेम प्रॉब्लम हुआ है कि आप फेसबुक ग्रुप का एडमिन है, फिर भी आपको फेसबुक ग्रुप का जो एडमिन एंड टूल्स करके जो ऑप्शन होता है वो ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, तो वीडियो को अंत तक देखते रहे, आपको ये सॉल्यूशन मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर आपका कुछ प्रॉब्लम है, आप भी कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए, आपका कमेंट का आंसर मैं दूंगा। अगर ऐसा मुमकिन है मैं आपको वीडियो भी बना के दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप कमेंट करना मत भूले। तो देखिए एक्चुअली क्या होता है, अगर आपके फेसबुक ग्रुप है, पर बहुत बड़ा ग्रुप है और आप ग्रुप का एडमिन है, फिर भी आपको admin tools का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आप क्या करना चाहिए, आपको आप क्या करेंगे, ठीक है। तो इसका कुछ सॉल्यूशन है, कुछ प्रोसेस है, वो मैं आपको बताऊंगा और कर, करके भी दिखाऊंगा। तो जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपको करना चाहिए, आपको अगर फेसबुक ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप है, बहुत छोटा ग्रुप है, आपका मान लीजिए फेसबुक ग्रुप है, तो आपको हमेशा के लिए जो फेसबुक एप्लीकेशन आप इस्तेमाल कर रहे हो, तो फेसबुक एप्लीकेशन आपको हमेशा के लिए अपडेट होना चाहिए, ठीक है। अपडेट वर्जन आपको इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसलिए आपको बीच बीच में फेसबुक एप्लीकेशन अगर आप एंड्रॉइड से करते हो तो फेसबुक एप्लीकेशन बीच बीच में आपको अपडेट करना पड़ेगा। तो अपडेट करने से कुछ ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा और इम्प्रूव भी आप जो एप्लीकेशन फेसबुक वालों ने जो अपडेट किया है उनका वर्जन, तो कुछ वर्जन का इम्प्रूव भी किया जाता है, ठीक है, वो भी आपको मिल जाएगा। तो हमेशा के लिए आप कोशिश कीजिएगा तो फेसबुक एप्लीकेशन हमेशा के लिए अपडेट वर्जन इस्तेमाल करना चाहिए आपको, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ये फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट जो तरीका है, फर्स्ट जो प्रोसेस है, admin tools नहीं मिल रहा है तो ऐसे ही आप अपडेट कीजिएगा फेसबुक एप्लीकेशन को। और दूसरा जो स्टेप है वो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट स्टेप से अगर आपको नहीं मिल रहा है तो दूसरा जो तरीका है वो मैं बता देता हूँ, आप सुनिए। तो दूसरा जो तरीका है वो है यही है कि आप फेसबुक एप्लीकेशन पर जाके वो जो डेटा है वो डेटा को आप क्लियर कर दीजिए। तो क्लियर ऑल डेटा का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। मैनेज ऐप्स पर जाइए, मैनेज ऐप्स पर जाकर फेसबुक एप्लीकेशन पर जाइए, फेसबुक एप्लीकेशन पर जाकर आपको क्लियर ऑल डेटा मिल जाएगा कि आप इतने दिनों से जो फेसबुक आप इस्तेमाल कर रहे हो तो कुछ डेटा कैच कर लेता है फेसबुक एप्लीकेशन। तो वो फेसबुक एप्लीकेशन पर जाकर और डेटा को आपको क्लियर करना चाहिए। ये है दूसरा स्टेप। तो फर्स्ट स्टेप भी आपको करके दिखाऊंगा, दूसरा स्टेप आप कैसे करना है क्लियर ऑल डेटा वो भी मैं वीडियो पे करके दिखाऊंगा, आप सुनते रहे। और तीसरा जो स्टेप है, दूसरा स्टेप करके देखिएगा, फिर भी आपको नहीं हुआ है तो आपको तीसरा स्टेप पे जाना पड़ेगा। तो तीसरा स्टेप क्या है? तीसरा स्टेप है कि आप फेसबुक ग्रुप को, फेसबुक वालों को बताना चाहिए आपको आपका जो प्रॉब्लम है, आप फेसबुक कंपनी से बताइए कि आपका प्रॉब्लम कि आप ग्रुप एडमिन है, फिर भी आपको admin tools का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, आप कुछ सॉल्यूशन मुझे बता दो। तो ऐसे लिखकर फेसबुक ग्रुप को भेज दीजिए।
तो भेजने के बाद 24 आवर्स के अंदर आपका रिप्लाई आ जाएगा, आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आप कैसे बताएंगे? अभी मन में सवाल होगा कि कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं, कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है, आपको ये प्रॉब्लम आपको फेसबुक वालों को मेल करना होगा। तो मेल कैसे करेंगे वो भी मैं आपको फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर ही दिया हुआ है, मैं आपको वीडियो पर करके दिखाऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखते रहेगा। अगर ऐसे भी देखिए, अगर प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो जाएगा, आपको admin tools option आपको शायद मिल जाएगा। और ये तीसरा स्टेप, मतलब फर्स्ट स्टेप, दूसरा स्टेप और तीसरा स्टेप, ये सब स्टेप करने के बाद भी अगर आपको admin tools का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये तीनों स्टेप से कोई भी एक स्टेप करने से आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर भी नहीं हुआ तो आप मुझे बताइएगा। तो इस तरह का लेटेस्ट वीडियो आप देखने के लिए चैनल पर आप विजिट कीजिए, आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा। और सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस तरह का लेटेस्ट वीडियो आपको हमेशा के लिए मिलता रहे और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए, ठीक है। तो अभी वीडियो पर चल के मैं दिखाता हूँ कि ऐसे तीसरे ये तीनों स्टेप कैसे करेंगे आपका आ, फोन पे या कंप्यूटर पे। तो चलिए देखते हैं।
तो चलिए दोस्तों दिखाते। तो पहले मैं बोला था कि फेसबुक जो एप्लीकेशन और एप्लीकेशन को आपको अपडेट करना चाहिए। तो अपडेट कैसे करेंगे? अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, तो प्ले स्टोर ऑन कीजिए। प्ले स्टोर में आप यहाँ पे जो ट्रिपल लाइन ऑप्शन देख रहे हैं, तो ट्रिपल लाइन ऑप्शन पर जाकर यहाँ पे माई ऐप्स एंड गेम्स करके ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो एप्लीकेशन अपडेट करने के लिए बोला जाएगा, जैसे कि आप, आपको फेसबुक एप्लीकेशन आप अपडेट नहीं किया है बहुत दिनों से, आपको अपडेट करने के लिए बोला जाएगा ऐसे। तो मैंने किया है तो इसलिए शो नहीं कर रहा है, तो आपको शो करेगा। तो यहाँ पे अपडेट पर क्लिक करके आप अपडेट कर लीजिएगा। ये हो गया फर्स्ट स्टेप। अपडेट करने के बाद देखिएगा अगर admin tools option आ रहा है तो ठीक है, अगर नहीं आ रहा है तो दूसरा जो स्टेप मैंने बोला था, चलिए दिखाते हैं कैसे करना है। दूसरा स्टेप जो था कि फेसबुक एप्लीकेशन को आप जो डेटा है वो क्लियर कर देना है। तो क्लियर कैसे करेंगे? क्लियर करने के लिए यहाँ पे आपका फ़ोन में जो सेटिंग्स ऑप्शन होता है, सेटिंग्स ऑप्शन पर जाइए। जाने के बाद सर्च सेटिंग्स पर क्लिक करके यहाँ पे सर्च कीजिए कि manage apps, manage apps click कर सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद यहाँ पे जो फर्स्ट वाला जो मैनेज ऐप्स करके ऑप्शन मिल जाएगा, तो ये ऑप्शन पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो फेसबुक एप्लीकेशन है, फेसबुक एप्लीकेशन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि force stop, uninstall, clear data, सभी ऑप्शन अब मिल जाएगा, तीनों ऑप्शन। तो यहाँ पे क्लियर डेटा पर क्लिक कीजिए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो डेटा आपको क्लियर हो जाएगा। मतलब बहुत दिनों से जो डेटा आपने फेसबुक जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो डेटा भी कैच कर लेते हैं, तो वो डेटा अभी क्लियर हो गया है। उसके बाद ऐप परमिशन पर जाइए। ऐप परमिशन पर जाकर यहाँ पे आपका जो ऐप परमिशन जो है यहाँ पे सारी की सारी परमिशन ऑन कर दीजिएगा।
ठीक है, सारी की सारी परमिशन ऐसे ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद ये काम हो गया दूसरा स्टेप। ये दूसरा स्टेप करने के बाद अब देखिए आपका admin tools option मिला है कि नहीं, फिर भी नहीं मिल रहा है तो आपको जो तीसरा स्टेप जो मैंने बताया था वो मैं दिखाता हूँ कैसे करना है।
तो दोस्तों चलिए तीसरा स्टेप में दिखाता हूँ। तो तीसरा स्टेप दिखाने के लिए जस्ट यहाँ पे आप क्लिक कीजिए फेसबुक पर, और क्लिक करने के बाद जो बोला था तीसरा स्टेप क्या है वो क्या है कि आप फेसबुक वालों को बताना चाहिए कि आपका प्रॉब्लम के बारे में, ठीक है। तो आप कैसे बताएंगे, फ़ोन के माध्यम से या मेल के माध्यम से? तो मेल के माध्यम से आपको बताना चाहिए क्योंकि उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है। तो कैसे मेल करना है, कैसे प्रोसेस क्या है, कहाँ करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए तो ट्रिपल लाइन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सीधा आ जाइए, देखिए हेल्प एंड सपोर्ट करके ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। ध्यान से देखिएगा, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे रिपोर्ट प्रॉब्लम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कौन सा टॉपिक के बारे में आपका प्रॉब्लम हुआ है वो आपको बताना चाहिए, ठीक है, सिलेक्ट करना चाहिए। जैसे कि आपका ग्रुप के रिलेटेड है तो ग्रुप्स पर क्लिक कीजिए। जैसे ग्रुप्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डेमो दिया गया है कि what happened, आपका प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे आप लिखिएगा। लिखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम का जो स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे देना चाहिए जो प्रॉब्लम हुआ है। जैसे कि admin tools आपको नहीं मिल रहा है तो आप वो स्क्रीनशॉट करके यहाँ पे दीजिएगा, ठीक है। तो कैसे देंगे, तो यहाँ पे कैमरा रोल पर क्लिक करके आपको स्क्रीनशॉट लगाना चाहिए, ठीक है, डालना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल के लिए देखिए मैं एक डेमो जस्ट आप क्या लिखेंगे, लिखना क्या चाहिए आपको, तो मैं यहाँ पे एक लिखे रखा है, तो क्योंकि अभी अब मैं लिखूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं लिखे रखा है, तो अभी मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो आप ऐसे लिखिएगा, ठीक है, प्रोफेशनल तरीके से आपको लिखना चाहिए ऐसे, ठीक है। Dear sir I have a Facebook group, आपका ग्रुप का नाम लिखिए, ठीक है। जैसे मेरा ग्रुप का नाम है thetecheducation लिखा है। Where I am, where I am the admin myself, जहाँ पे मैंने खुद ही एडमिन, एडमिन है, but I am not being show the admin tools option, so please help me. फिर भी मेरा admin tools का option show nahi ho raha है तो मुझे हेल्प कीजिए। और आपका ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दीजिए ताकि उन्होंने आपके साथ कांटेक्ट कर पाए। और थैंक्स एंड रिगार्ड आपका नाम डालिएगा, ठीक है। तो देखने में सुंदर होना चाहिए, ठीक है। जैसे आप मेल करते हैं ऐसे प्रोफेशनल तरीके से आपको यहाँ पे लिखना होगा। लिखने के बाद यहाँ पे आपका जो स्क्रीनशॉट है आपको डालना होगा, ठीक है। तो ये आप हटा दीजिए, जो स्क्रीनशॉट है आपको डेमो दिया गया है ये हटा दीजिए, जैसे कि क्रॉस चिन्ह पर क्लिक करके हटा दीजिए। तो अभी आप कैसे देंगे, कैमरा रोल पर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका जो स्क्रीनशॉट पहले लेके रखा है वो यहाँ पे शो किया जाएगा। जैसे मैं जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं किसी भी एक फ़ोटो में सिलेक्ट कर रहा हूँ तो ऐसे आपको आ जाएगा, ठीक है। आने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जस्ट सेंड पर क्लिक कर देना है। तो मुझे तो अभी सेंड नहीं करना है क्योंकि मेरा तो अभी प्रॉब्लम हुआ नहीं, जस्ट आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप सेंड कर दीजिए। जैसे आप सेंड करेंगे तो 24 आवर्स के अंदर आपका रिप्लाई आ जाएगा, मेल के माध्यम से या माध्यम से भी आप आ सकते हैं, और आपका जो प्रॉब्लम हुआ है admin tools वो शो भी कर जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको नहीं हुआ तो फिर मुझे बताएगा, अगर मैं आशा करता हूँ कि हो जाएगा, अगर ये प्रोफेशनल तरीके से फेसबुक वालों को अगर आप बताएंगे तो और स्क्रीनशॉट आप ठीक से देंगे तो, ठीक है।
तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ गया है, समझ में आया है। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सबको बात है। और इस तरह का tech related guide related video सबसे फर्स्ट देखने के लिए अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह का लेटेस्ट वीडियो हमेशा के लिए लाता रहता हूँ। तो अभी तक इतना ही है, फिर मुलाकात होगा अगले एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।